हेलो एवरीवन, आज है 19 सितंबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Tata Motors के बारे में। देखिए, चार सौ पच्चीस रुपए के आसपास Tata Motors का जो शेयर है ये हाल फिलहाल में ट्रेड कर रहा है। तकरीबन डेढ़ परसेंट की आज हमें यहाँ पर गिरावट भी देखने को मिल रही है, लेकिन उसके बावजूद भी Tata Motors में ऐसी कई सारी खबरें हैं, कई सारी इवेंट्स हैं जो फ्यूचर में हो सकती है, जिसकी काफ़ी अच्छी पॉसिबिलिटीज़ भी है और जिसकी वजह से आने वाले दौर में जो ब्रोकरेज फर्म है, जो दिग्गज खिलाड़ी है बाजार के, वो Tata Motors पर बुलिश दिखाई दे रहे हैं। वीडियो में हम उसके बारे में डिस्कस भी करेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Tata Motors का जो शेयर है चार सौ पच्चीस रुपये के आसपास है और एक महीने में अगर हम देखें तो छः साढ़े छः परसेंट की गिरावट भी है। चार सौ सत्तर रुपये से लगातार टूट रहा है ये, अगर आप देखो तो। बीच में थोड़ी बहुत तेज़ी दिखाने की कोशिश भी करी, लेकिन वापस ये टूटता चला गया। एक साल की अगर हम बात कर रहे हैं तो बयालीस परसेंट का ग्रोथ ज़रूर है, लेकिन अगर आप देखो तो एक झटके में तेज़ी आई थी, पाँच सौ तक शेयर पहुंचा, लेकिन उसके बाद अगर आप देखो तो साढ़े पाँच सौ और चार सौ के बीच में लंबे समय से ये अटका हुआ है। जब भी नीचे की तरफ जाता है, मतलब चार, चार सौ रुपये के नीचे जाता है, ये खरीदारी के मौके बनते हैं, लेकिन जब भी लगता है ये साढ़े चार सौ, पाँच सौ की रेंज में है, ये टूटता है, प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है, वापस नीचे की तरफ गिरता है ये। Tata Motors अगर आप देखोगे तो भैया Tata Motors में जो टारगेट है इनका इलेक्ट्रिक व्हीकल्स का, वो काफ़ी बेहतर नज़र आ रहा है और एक्सपेक्ट ये किया जा रहा है कि दो हज़ार सत्ताईस तक आने वाले दौर में पच्चीस परसेंट जितना जो कंट्रीब्यूटर होगा वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होंगे। यहाँ पर आप देखिए तो going Tata Motors has been going great guns with its new EV. In August 2022, the company sold 47,166 units of passenger vehicles, out of which 3,845 units were electric vehicles. तो यहाँ पर अगर आप देखने की कोशिश करो तो ये बहुत अच्छी बात है कि आठ परसेंट से भी ज़्यादा जो सेलिंग हुई है वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की हुई है, जो देखा जाए तो बहुत ही बेहतरीन ग्रोथ है। अगर हम ईयर ऑन ईयर ग्रोथ की बात करें तो दो सौ पचहत्तर परसेंट के आसपास है, क्योंकि पिछले साल अगर आप देखोगे तो लास्ट मंथ अगर आप देखो तो वो था एक हज़ार बाईस यूनिट सोल्ड किए हैं इन्होंने। तो अच्छी बात है कि भैया कंपनी जो है वो धीरे धीरे ईवी को लेकर काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव नज़र आ रही है। इसके अलावा एक और कार लॉन्च हो रही है, टाटा टिगोर ईवी जो है वो अट्ठाईस सितंबर को लॉन्च होती नज़र आएगी और ये एक अफोर्डेबल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स होगा, मतलब सस्ते दाम वाली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स अगर आप देखो तो वो टाटा टिगोर आपको देखने को मिल सकती है आने वाले दिनों में। एक और खबर यहाँ पर यह भी है कि Tata Motors एक्सपेक्ट कर रहा है कि twenty percent of domestic passenger vehicle sales to come from EVs in next three years.
जो पैसेंजर व्हीकल्स है जितने बेचेंगे ये, ठीक है, उनमें से एक्सपेक्ट कर रहा है कि आने वाले तीन सालों में तकरीबन 20% जितना सेल होगा, मतलब 100 में से 20% मान लो, तो वो जो रहेगा वो ईवी वाले होंगे। तो कहीं ना कहीं ईवी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा बेट ले रही है ये कंपनी। और इसके अलावा अगर आप देखोगे तो प्रभुदास लीलाधर की खरीदारी करने की सलाह है, ब्रोकरेज हाउसेस है, और पाँच सौ दस रुपये का टारगेट उन्होंने यहाँ पर दिया हुआ है। Tata Motors के बारे में देखें तो कंपनी लार्ज कैप है, डेढ़ लाख करोड़ के आसपास का इसका मार्केट कैप है, काफ़ी बड़ी कंपनी है ये। और वॉल्यूम्स भी अगर आप देखोगे तो डेढ़ करोड़ तक के वॉल्यूम्स नजर आए, बड़ी क्वांटिटी में शेयर जो है वो ट्रेड होते नजर आ रहे हैं। देखिए प्रॉब्लम अगर देखा जाए तो वो ये भी है कि कंपनी के रेवेन्यू भी बढ़ रहे हैं, कंपनी का जो मार्केट शेयर है वो भी इंडिया में बढ़ रहा है, लेकिन दिक्कत है कि कंपनी लॉस में है और भारी भरकम लॉस में है। पाँच हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा का लॉस इनका जून क्वार्टर में हुआ था। हालांकि रेवेन्यू 72,000 करोड़ के आसपास ज़रूर था, और, और अगर आप पिछले कुछ क्वार्टर्स में देखें तो Tata Motors का जो मार्केट शेयर है वो बढ़ा है। इंडिया से कई विदेशी कंपनियां भैया वापस लौट गई है और ऐसे में Tata Motors जैसी कंपनियों का मार्केट शेयर बढ़ा है। टाटा और महिंद्रा ये दो कंपनियां अभी पूरे बाजार में अगर आप देखें तो धीरे धीरे इनका मार्केट शेयर बढ़ रहा है। मारुति डेफिनेटली मैं, मैं मानता हूं कि सबसे बड़ी कंपनी है ये, सबसे ज़्यादा मार्केट शेयर भी मारुति के पास ही है, लेकिन मारुति का मार्केट शेयर धीरे धीरे कम हो रहा है। और आने वाले दौर में अगर हम एक्सपेक्ट करें कि कौन बन सकता है अगला मारुति सुजुकी, तो कहीं ना कहीं टाटा और महिंद्रा का जो नाम है वो सामने ज़रूर आ रहा है। हालांकि मारुति भी है, देखो वो भी बहुत बड़ा प्लेयर है। 46.40% की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, 13.71 F I, 6.83% mutual fund, 7.28 insurance company के पास है। Tata Motors में अगर आप देखोगे तो Tata Motors में according to money control user twenty, twenty two percent लोग कह रहे हैं कि बेचो, बाकी हर कोई कह रहा है खरीदो। देखो पहली चीज़ तो ये कि मेरी बेचने की सलाह नहीं है, लेकिन जहां तक बात है खरीदारी की, चार सौ रुपये का जो रेंज है वो मुझे पसंद आता है बाइंग के लिए, और मैं मानता हूं कि कुछ दिनों के लिए ये गिरावट आपको और देखने को मिल सकती है। रीज़न देखो, पहले हमें ये समझो कि गिरावट की वजह क्या है, ये जो टूट रहा है वजह क्या है। वजह यही है कि भाई साहब बाजार में खबरें आई है कि इंटरेस्ट रेट जो है वो बढ़ने वाले हैं, यूएस में भी और इंडिया में भी। अब जाहिर सी बात है इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ेंगे तो लोन जो है वो महंगी हो जाएगी, और लोन महंगी होगी तो भैया होम लोन भी महंगी होगी और कार लोन भी महंगी होगी। तो कहीं ना कहीं जो रियल एस्टेट सेक्टर है, जो ऑटोमोबाइल सेक्टर है, वहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। लेकिन ये जो कुछ भी है वो टेम्पररी है। लॉन्ग टर्म में मैं मानता हूं कि भैया ग्रोथ है, यहाँ पर अच्छी कंपनियों में ग्रोथ है, बेहतर कंपनियों में ग्रोथ है। रेवेन्यू देखो तो पहले टूट रहे थे लेकिन अब धीरे धीरे बढ़ रहे हैं इनके रेवेन्यू, और उम्मीद करेंगे कि ये और बढ़ते नजर भी आएंगे आपको। लेकिन हालांकि कंपनी प्रॉफिट में नहीं है, लगातार लॉस में ही है, और अभी भी कुछ क्वार्टर्स कंपनी आपको लॉस ही दिखा सकती है। लेकिन टर्न अराउंड तब होगा जब ईवी अडॉप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। Tata Motors देखा जाए तो भैया खरीदारी करने का सही मौका है, शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा। हालांकि डिविडेंड पे नहीं करा है, लॉन्ग टर्म में भी पैसा नहीं बना है, करंट प्राइस भी ज़्यादा है, हालांकि इतना टूटने के बाद भी करंट प्राइस ज़्यादा है इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू से। और 79% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन है, लेकिन कहाँ पर? चार सौ रुपये पर। लेकिन खरीदारी करिए तो बेचना मत, रखे रहो इसको पोर्टफोलियो में। देखो दिक्कतें अभी भी ख़त्म नहीं हुई है इन कंपनियों की, दिक्कतें अभी भी रहेगी। और सबसे पहली अगर आप Tata Motors की बात करें तो देखो हम ये नहीं समझ मान सकते कि अच्छा चलो इंडिया में अच्छा परफॉर्म कर रहा है, लेकिन हमें यहाँ पर यह भी सोचना होगा कि जैगुआर क्या कर रहा है। क्योंकि भैया जैगुआर की अगर हम बात करें तो कहीं ना कहीं उनका जो बड़ा मार्केट है वो चाइना और यूरोपियन कंट्रीज़ है। चाइना में लॉकडाउन हमें देखने को मिल रहे थे, रिस्ट्रिक्शन देखने को मिल रहे थे, और यूरोपियन कंट्री तो भैया खुद दिक्कतों से जूझ रही है। तो यहाँ पर दिक्कत है और इसका सबसे बड़ा जो इम्पैक्ट है वो जेएलआर को पड़ रहा है, और यही वजह है कि उसका असर कहीं ना कहीं Tata Motors में भी देखने को मिल रहा है। Tata Motors भले ही इंडिया में अच्छा परफॉर्म कर ले, लेकिन कहीं ना कहीं उसकी जो ग्रोथ है वो जुड़ी है जेएलआर के साथ भी। तो यही वजह है कि भैया ग्लोबली चीज़ें डिपेंड करती है Tata Motors के लिए कि भैया Tata Motors की सेल्स बढ़े ही बढ़ रही हो, लेकिन साथ ही साथ जेएलआर की भी सेल्स बढ़ना ज़रूरी है, और अगर वो नहीं होगा तो कंपनी दिक्कत में है। और मेरे हिसाब से अभी दिक्कतें चल रही है यूरोपियन कंट्रीज़ में भी, चाइना में भी और इंडिया में भी। हालांकि इंडिया में उतनी ज़्यादा है नहीं, लेकिन चाइना और यू-, और यूरोपियन कंट्रीज़ में ज़्यादा है, जिसका खामियाजा जेएलआर को भुगतना पड़ रहा है और जिसकी वजह से Tata Motors भी भैया कह सकते हैं कि प्रेशर में है। तो अभी के लिए इतना ही कहूँगी। ये देखो गिरावट जो है वो टेम्पररी रहेगी और रह भी सकती है, लेकिन अगर टूटेगा खरीदारी के मौके बनेंगे। मैंने पहले भी कहा था, मैं अब भी कहूँगा कि चार सौ रुपये के नीचे Tata Motors बेहतरीन बाय हो सकती है लॉन्ग टर्म निवेश के लिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आए हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Tata Motors के अलावा एक और कंपनी है जो ईवी वाले सेगमेंट में काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, और वो कंपनी है भाई साहब अशोक लेलैंड। एक सौ साठ रुपये का ये शेयर है और यहाँ पर इनकी जो सेल्स है उसमें बहुत बड़ा जंप भी देखने को मिला है। 51% का जंप अशोक लेलैंड की अगस्त महीने की सेलिंग में देखने को मिला है और ईवी में भी भैया बहुत ज़्यादा इन्वेस्ट ये कंपनी करने वाली है। और, और अगर आप चाहते हैं कि मैं अशोक लेलैंड के ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाऊं तो कमेंट में अशोक लेलैंड ज़रूर लिखेगा। जितनी ज़्यादा कमेंट होगी उतना जल्दी वीडियो आएगा। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Tata Motors के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.